नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये हमारा nmdc limited का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पर एक वैकेंसी निकल कर आया हुआ है जो कि आईटीआई, डिप्लोमा और डिग्री वालों के लिए है। और ये जो वैकेंसी है ये हमारा अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है। इस वैकेंसी को देखने के लिए सबसे पहले आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो तीन लाइन दिख रहा है, इस तीन लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे जाना है, रिक्रूटमेंट वाले यहाँ पर करियर वाले सेक्शन में जाना है। नीचे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, नीचे आपको मिलेगा कैरियर्स। तो इस करियर वाले सेक्शन पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने देखिए पेज कुछ इस तरह से खुल कर आएगा। अब यहाँ पर करियर्स वाले सेक्शन में जाने के बाद आपको नीचे जाना है। तो यहाँ पर देखिए आपका 26 मार्च 2022 के डेट में यहाँ पर एक अपडेट किया गया है। 26 मार्च 2022 अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग वैकेंसी नोटिफिकेशन 2021 अब amendment at BIOM Bacheli project. और 925 के बी का ये हमारा पीडीएफ है, इसे हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके हम अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं। और देखिए दोस्तों, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो वहाँ से आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और फॉर्म भरने से पहले आप अपना पूरा डिटेल चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये हमारा पीडीएफ ओपन हो चुका। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं nmdc limited, ये हो गया आपका। अब यहाँ पर नोटिफिकेशन नंबर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर या नोटिफिकेशन नंबर देख सकते हैं। यहाँ पर जो डेट है, यहाँ पर 24 मार्च 2022 के यहाँ पर डेट दिखा रहा है। और यहाँ पर देखिए लिखा गया है ये अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग वैकेंसी नोटिफिकेशन 2021 अमेंडमेंट, ठीक। और यहाँ पर कहा गया है in supersession to our earlier advertisement number, ये जो दिया गया है इक्कीस बाईस पंद्रह सौ डेट, जो कि 10 मई 2021 को यहाँ पर जारी किया गया था। और इसके बाद यहाँ पर ये जो दूसरा एडवर्टाइजमेंट है जो कि 25 दिसंबर 2021 को जारी किया गया था, कह रहा walk in interview have been arrange, जो आपका अरेंज किया जाना है। कह रहा फॉलोइंग डेट एट कहाँ पर होगा आपका training institute BIOM Bacheli complex Bacheli for engagement of apprentices under act 1961 के तहत आपका ये होना शुरू हो गया है। और यहाँ पर नए लोग भी यहाँ पर अपना फॉर्म अप्लाई करके अपना जा सकते हैं। इसमें यहाँ पर देखिए कह रहा है further some further some changes in the procedure of selection of apprentice that will be followed are as detailed below. कह रहे हैं नो सेपरेट ईमेल या कॉल लेटर या SMS will be given to participate in walk in interview for already applied aspirant in responsible response to our earlier advertisement number, ये जो दिया गया है जो कि 10 मई 2021 को जारी किया गया था। और जो new aspirant shall also be entire entered. ठीक, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो न्यू एस्पिरेंट हैं उनको भी इंटरटेंड यहाँ पर देखिए बताया गया है कि वो लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो जो न्यू एस्पिरेंट हैं उनको क्या करना है कि जो वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है वहाँ पर आपको उपस्थित होना पड़ेगा। New aspirant shall also be entertained या considered along with already applied, यानी कि जो नए एस्पिरेंट हैं और जो ऑलरेडी अप्लाइड किए हैं दोनों लोग यहाँ पर उपस्थित हो सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू में। तो आप लोगों का अप्रेंटिसशिप के लिए अगर हो जाएगा वहाँ पर तो आपका कंफर्म हो जाएगा। ठीक, तो responsible to earlier notification number ये जो दिया गया डेट है दस मई दो हज़ार इक्कीस। Aspirant for appearing walk in interview on schedule date for appearing walk in interview. तो वॉक इन इंटरव्यू के लिए आपका डेट जारी कर दिया गया है और जो नए एस्पिरेंट है वो भी अपना वहाँ पर उपस्थित हो सकते हैं और जो पुराने स्टूडेंट हैं फॉर्म डाले हैं उन वो भी उपस्थित हो सकते हैं। ठीक, तो ये हो गया। बाकी यहाँ पर कह रहा है किसी प्रकार का आपका टी ए डी ए प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। और कह रहा है कि selection of the apprentices will be done as the merit list prepared by the scrutiny and selection committee. ठीक, तो ये हो गया। दूसरा कह रहा है कि walk in interview shall be conducted by following all the protocol issued by the district administration from time to time to avoid spreading of COVID nineteen pandemic. तो ये हो गया आपका। बाकी यहाँ पर कह रहा है कि rest of the earlier notification requirements remains unchange are the detailed below. कह रहा है कि कैंडिडेट जो भी हैं उनको डिग्री, डिप्लोमा या आईटीआई का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। ये हो गया। बाकी ये सब जो कुछ भी डिटेल है आप अपना चेक कर सकते हैं। ठीक, दूसरे यहाँ पर कहा गया है कि आपके अगर जैसे कि आईटीआई के स्टूडेंट हैं तो आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए, डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं तो तीन साल का उनके पास डिप्लोमा होना चाहिए। और देखिए जो स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि आईटीआई वाले हैं उनका एनसीवीटी से होना चाहिए, ये लिखा गया है यहाँ पर। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं कैंडिडेट हुए complete three year after obtaining degree, diploma या ITI certificate are not eligible. ठीक, यानी कि कह रहा है कि जो स्टूडेंट आईटीआई, डिप्लोमा या डिग्री करने के बाद अगर वो तीन साल कंप्लीट कर चुके हैं, यानी कि तीन साल के अंदर अगर आपने अप्रेंटिस नहीं किया है तो भी आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यानी कि तीन साल से अगर ज़्यादा हो गया है आपका कंप्लीट किए हुए आईटीआई, डिप्लोमा या डिग्री, तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। दूसरे यहाँ पर कहा गया कैंडिडेट हुआ है ऑलरेडी अंडर, यानी कि आपने अगर कहीं से अप्रेंटिसशिप पहले से कर रखा है तो भी आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर आगे कहा गया कि if any candidate found to be study, यानी कि आप अगर कहीं से रेगुलर कोर्स की स्टडी कहीं से कर रहे हैं तो भी आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ और भी लिखा गया है, जैसे कि यहाँ पर कह रहा है candidate with work experience of one year more year are not eligible. कह रहा है अगर कोई कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है एक साल या दो साल या कई साल का, तो वो लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ठीक, बाकी यहाँ पर कह रहे हैं कि suppression of fact will be lead to disqualify at any stage of the selection process apprenticeship, यानी कि कह रहा है कि अगर आपने कोई गलती छिपाने की कोशिश किए हैं तो भी आपको इसमें सिलेक्शन नहीं मिलेगा, कभी भी आपको बाहर कर दिया जाएगा किसी भी स्टेज में। बाकी यहाँ पर और बताया गया कि अप्रेंटिसशिप जो ट्रेनिंग है does not guarantee any employment of completion of apprenticeship training. और कह रहे हैं यहाँ पर कि जो भी आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होगा यह आपका एक साल का अप्रेंटिस होगा। ठीक, कह रहा है कि preference will be given to local apprentice aspirant candidate without hostel accommodation. दूसरे यहाँ पर कह रहा है कि reservation of seat of apprenticeship training is as per principal rule of apprenticeship training for state of Chhattisgarh shall be followed. कह रहे हैं यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ का यहाँ पर स्टेट का जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का नियम है उसी के तहत यहाँ पर सीट को रिजर्व किया गया है। कह रहा है कि सिलेक्टेड या या शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को इन्फॉर्म किया जाएगा पोस्ट के थ्रू, ईमेल के थ्रू या एसएमएस के थ्रू उनको इन्फॉर्म किया जाएगा। बाकी यहाँ पर कह रहे हैं कि schedule of walk in interview, यानी कि आपका किस दिन आपका वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है। तो देखिए जो ट्रेड अप्रेंटिस, तो ट्रेड अप्रेंटिस मतलब आपका है ये आईटीआई के स्टूडेंट। तो आईटीआई के स्टूडेंट के यहाँ पर जो पासा के स्टूडेंट हैं कोपा वाले, उनका यहाँ पर जो तीस सीट है उनका जो वॉक इन इंटरव्यू होगा पंद्रह अप्रैल 2022 को होगा। ठीक, और जो ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट हैं यानी कि बी या बीटेक वाले हैं, इन सब का यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग का यहाँ पर टोटल छः सीट है, इनका वॉक इन इंटरव्यू होगा सोलह चार दो हज़ार बाईस को। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों का तीन सीट है जो कि सत्रह चार दो हज़ार बाईस को होगा। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का एक सीट है, सत्रह चार दो हज़ार बाईस को होगा। माइनिंग इंजीनियर का चार सीट है यहाँ पर, यहाँ पर अट्ठारह चार दो हज़ार बाईस को होगा। सिविल इंजीनियरिंग का यहाँ पर दो सीट है, उन्नीस चार दो हज़ार बाईस को होगा। इनका टोटल मिला के यहाँ पर देखेंगे तो ग्रेजुएट पर यहाँ पर सोलह सीट पर ये अप्रेंटिस की वैकेंसी निकल कर आई हुई है। अब यहाँ पर और अगर हम आगे देखें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए टेक्नीशियन अप्रेंटिस का यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग का पाँच सीट है। वॉक इन इंटरव्यू जो डेट रखा गया है सोलह चार दो हज़ार बाईस को है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का दो सीट है, सत्रह चार दो हज़ार बाईस को होगा। Electron and telecom electronic and telecommunication engineering का एक सीट है, सत्रह चार दो हज़ार बाईस को होगा। माइनिंग इंजीनियर का एक सीट है, अट्ठारह चार दो हज़ार बाईस को इनका वॉक इन इंटरव्यू होगा। और एम ओ एम वालों को तीन सीट है, इक्कीस चार दो हज़ार बाईस को होगा। और कंप्यूटर साइंस एंड अप्लाइड वालों का यहाँ पर एक सीट है जो इक्कीस चार दो हज़ार बाईस को होगी। यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर देखेंगे टेक्नीशियन का यहाँ पर तेरह सीट अवेलेबल है जो कि डिप्लोमा वालों के लिए है। तो यहाँ पर आप ये जो डेट दिया गया है इसी शेड्यूल पर आपको उपस्थित होकर अपना वॉक इन इंटरव्यू देना है। अगर आपका सिलेक्शन इसमें हो जाता है तो आपका ईमेल आईडी के थ्रू या एसएमएस के थ्रू या कॉल के थ्रू आपको बुलाया जाएगा, तो आपको वहाँ पर अप्रेंटिस समझिए पक्का हो जाएगा। ठीक, तो यही आपको बताना था। अगर आप लोग भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, और जो जिन लोगों ने पहले ही अप्लाई किया है उनका यहाँ पर अपडेट जारी हो चुका है। लेकिन नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू.